हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज मैं आपको फिर से एक नई वीडियो लेकर आ गई हूँ गाइस, और आज मैं आपको रिसेप्शन मेकअप बताऊंगी। इसमें हल्का और कम प्रोडक्ट लगा के बताऊंगी। अगर आप चाहें तो ये मेकअप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो खुद से भी आप ये मेकअप कर सकते हैं, या फिर सीखना है तो सीख भी सकते हैं। आज मैं आपको बिल्कुल सटल मेकअप और फ्लॉलेस मेकअप बताऊंगी, तो मेरे वीडियो को पूरा देखिएगा और सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो चलिए मेकअप को स्टार्ट करते हैं। सबसे सबसे पहले फेस पे हमें क्लिनजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइज़र करना है। लगाने के बाद आपको दो से तीन मिनट तक वेट करना है, फिर उसके बाद जो है प्राइमर लगाना है। तो चलिए हमने दो से तीन मिनट हो चुका है मॉइस्चराइज़र लगाए हुए, तो अब चलिए हम प्राइम प्राइमर लगाएंगे।
तो चलिए गाइस मेकअप को स्टार्ट करते हैं। हमें फेस पे प्राइमर लगाना है। प्राइमर को हमें अच्छे से लगाना है। प्राइमर लगाने के बाद जो है आइज़ पे हम कंसीलर लगाएंगे। गाइस हम इसमें करेक्टर का इस्तेमाल नहीं कर रहे क्योंकि हमें करेक्टर की नीड नहीं है। हमें कम पिगमेंट्स और डार्क सर्कल थोड़ा कम है, तो ये कंसीलर से भी अच्छे से हाइट हो जाएगा। गाइस इस तरीके से हमने पूरे फेस पे जो है फाउंडेशन लगा लिया। आप देख सकते हैं फाउंडेशन और कंसीलर लगाने के बाद इसे अच्छे से ब्लेंडिंग करना है। और गाइस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारी वीडियो प्लीज़ देखा करें। हमारे वीडियो पे व्यूज बहुत कम आते हैं गाइस, प्लीज़ आपसे हाथ जोड़ के विनती है, रिक्वेस्ट है गाइस, प्लीज़ थोड़ा सा मेरी वीडियो को सपोर्ट कर देंगे तो मेरी भी वीडियो पे व्यूज आने लगेंगे। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसे ब्लेंडिंग कर लिया है। ब्लेंडिंग करने के बाद जो है हम क्रीम कंटूरिंग करेंगे। क्रीम कंटूरिंग करने के बाद जो है इससे हम जो है जो कंटूरिंग का पैलेट होता है उससे हम लॉक करेंगे। तो हमने ये देखिए नोज पे भी कंटूरिंग कर लिया। नोज पे करने के बाद जो है चिक पे जो साइड में होता है इसे भी अच्छे से कंटूरिंग कर लिया। कंटूरिंग करने के बाद जो है ये देखिए कंटूरिंग पैलेट जो होता है उससे भी मैंने इसे लॉक कर लिया है। लॉक करने के बाद जो है अब जो है मैं हाइलाइटर और ब्रश ब्लशर लगाऊंगी। तो सबसे पहले हमें नोज पे हमने ये देखिए हाइलाइटर हाइलाइटर करने के लिए पहले हमने कंसीलर लगाया है। कंसीलर लगाने के बाद इसे अच्छे से ब्लेंडिंग कर लेना है। तो ये देखिए लोअर आई के नीचे भी हमें थोड़ा सा इस तरीके से लगा लेना है। और आप देख सकते होंगे गाइस मैं अदर वीडियो में प्रोडक्ट ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ। ये इसमें मैंने बहुत कम प्रोडक्ट यूज किया है क्योंकि ये रिसेप्शन मेकअप है, तो रिसेप्शन मेकअप में लोग बहुत लाइट मेकअप करते हैं। तो ये मेकअप अगर आप चाहें तो खुद से भी प्रैक्टिस करके आप कर सकते हैं। अगर मान लो किसी का रिसेप्शन है तो आप जाके वहाँ पे उनका मेकअप भी कर सकते हैं और ख़ुद पे भी अपना भी मेकअप कर सकते हैं। तो प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा गाइस, क्योंकि मेकअप में प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होती है। तो गाइस ये देखिए मैंने ब्लशर और हाइलाइटर दोनों ही लगा लिया अच्छे से। और इसे गाइस अब लगाने के बाद जो है मैं लिपस्टिक लगाऊंगी। लिपस्टिक लगाने के बाद गाइस जो है इसे अच्छे से हम फिनिशिंग देंगे। गाइस फिनिशिंग देने के बाद जो आप देख सकते हैं अब हम आईब्रो फिल करेंगे। गाइस अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। आप लोगों से प्लीज़ रिक्वेस्ट है, और कमेंट ज़रूर किया करें कि आपको वीडियो में क्या अच्छा लगा, क्या।
नहीं अच्छा लगा और क्या अच्छा लगा। तो ये देखिए मैंने अब आई मेकअप स्टार्ट कर दिया। आई मेकअप स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें क्रीज लाइन बनाना है। क्रीज लाइन बनाने के बाद जो है कट क्रीज बनाना। तो कट क्रीज हमने बना लिया। कट क्रीज बनाने के बाद देख देख सकते हैं मैंने आउटर कॉर्नर पे पिंक कलर का कलर लिया है और इनर कॉर्नर पे जो है ब्लू कलर का कलर लिया। अब दोनों को इस तरीके से मर्ज कर देंगे। मर्ज करने के बाद जो है ऊपर से सीमर लगा लेंगे ब्लू कलर का ताकि ये इन हैंड्स होके दिखे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें ब्लू कलर और पिंक कलर का जो है सेट अच्छे से इसे मैंने किया है। और आप चाहें तो अपने रिसेप्शन पे जैसा जिस कलर का ड्रेस हो उस इस हिसाब से आप इसे चूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने आई मेकअप लगभग कंप्लीट कर लिया है। अब इस तरीके से हमें फिनिशिंग देना है। जिधर जिधर मान लो जैसे कोई कलर इधर उधर फैल जाता है तो इसे फिनिशिंग देना बहुत ज़रूरी है। फिनिशिंग देने के बाद जो है अब हम लाइनर लगाएँगे। तो लाइनर आप चाहे मोटा या पतला अपने हिसाब से लगा सकते हैं, या आपको छोटा लाइनर पसंद हो या मोटा, या फिर वीन लाइनर पसंद हो तो उस हिसाब से आप लगाएँ। मैं बस आपको सिखाना रहता है तो मुझे जैसा अच्छा लगता है मैं वैसा बता देती हूँ। तो ये देखिए अब मैं काजल लगाऊँगी। लाइनर लगाने के बाद, काजल लगाने के बाद जो है लोअर आई पे जो है मैं सेम कलर ऊपर वाला जो है इसे अच्छे से मर्ज कर लेंगे। अब जो है मैंने।